आज हम लोग बात करने वाले एक ब्रांड न्यू स्मार्टफोन के बारे में और इसे अभी रिसेंटली लॉन्च करा गया है Realme 12 Pro। ऐसे इसके साथ एक वेरिएंट और भी मिलता है Realme 12 Pro Plus। वो वीडियो मैंने पहले ही दे दिया है, वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए फाइनली बात करते हैं इस फ़ोन के बारे में। तो ये जो फ़ोन है आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा येलो बॉक्स में, और सबसे पहले ऊपर में यहाँ पे आपको Realme 12 Pro का ब्रांडिंग देखने को मिलता है। एंड गाइज इसके बैक साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे कुछ की हाईलाइट्स है, जैसे कि tele photo portrait, Sony sensor इसमें यूज करा गया है, ओ I S camera देखने को मिलता है, 120 हर्ट्ज कर्व डिस्प्ले देखने को मिलेगा और यहाँ पे स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। गाइज फाइनली मैं करता हूँ इसे अनरैप्ड। एंड आप वीडियो पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। तो फाइनली ये जो फ़ोन है मैंने यहाँ पे एट जी बी रैम एंड दो सौ छप्पन जी बी वाला वेरिएंट पिक करा है और जो कलर देखने को मिलेगा वो मिलता है सबमरीन ब्लू कलर। तो फाइनली ये कुछ इस तरीके से आपको ओपन होता है। और गाइज़ यहाँ पे सबसे पहले इसको चेकआउट करेंगे तो I think इसके अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स, सिम इजेक्टर टूल और एक सिलिकॉन केस जो कि बहुत ही बढ़िया होता है, तो ये सारा कुछ देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे रखा मिलता है फ़ोन। फाइनली इसे बाहर निकालेंगे और मैंने पहले कहा कि ये जो है यहाँ पे सबमरीन ब्लू कलर में है। एंड गाइज इसे भी थोड़े देर के लिए साइड करते हैं तो यहाँ पे एक U S B to type C का डेटा केबल अवेलेबल होता है, जबकि अभी के टाइम में कम से कम C to C type C cable कर देना चाहिए था क्योंकि 2024 आ चुका है। एंड गाइज यहाँ पे जो ट्रेबल अडेप्टर है ना वो आपको 67 what super book देखने को मिलता है। तो ओप्पो के फ़ोन में भी यही ट्रेबल अडेप्टर मिलेगा और रियलमी में भी आपको सेम ट्रेबल अडेप्टर देखने को मिलता है। एंड गाइज फाइनली ये फ़ोन है जो इसे अभी हम लोग थोड़ा अनरैप्ड करेंगे प्यार से, और इसके ऊपर जो लगा हुआ इस स्टिकर है इसे भी थोड़े देर के लिए रिमूव कर लेंगे। तो ये जो है आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। यहाँ पे उन्होंने सेम Realme 11 Pro और 11 Pro Plus वाला ही डिज़ाइन रखा है। थोड़ा सा यहाँ पे चेंजिंग आपको देखने को मिलता है, जैसे कि यहाँ पे जो कैमरा मॉड्यूल है ये पहले से थोड़ा बड़ा कराया गया है और यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा। एंड गाइस यहाँ पे गोल्डन कलर का लाइनिंग दिया गया है जो फ़ोन को थोड़ा कूल बनाता है। ऐसे तो हाथ में लेने के बाद मेरे को लगा कि ऐसा कि ये फ़ोन थोड़ा ज़्यादा बल्कि होगा, बट डिज़ाइन वाइज बल्कि लगता है, लेकिन ये फ़ोन जो है 190 ग्राम के साथ आता है और इस फ़ोन के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी यूज करा गया है। तो गाइज बैटरी में भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। एंड गाइज ये जो यहाँ पे आप लेदर देख रहे हो ना, यहाँ पे वीगन लेदर यूज करा गया है। एंड गाइज फिजिकल ओवरव्यू की बात करेंगे, सबसे पहले टॉप साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक आउटपुट स्पीकर ग्रिल देखने को मिलता है, एक माइक देखने को मिलता है। बॉटम साइड पे यहाँ पे हम लोगों को सिम ट्रे का ऑप्शन मिलता है, एक माइक मिलता है, साथ में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट का ऑप्शन और यहाँ पे आउटपुट स्पीकर ग्रिल भी देखने को मिल जाता है। मतलब कि इस फ़ोन में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है। एंड गाइज यहाँ पे राइट हैंड साइड पे देखेंगे ना तो वॉल्यूम रॉकर की देखने को मिलता है एंड साथ में पावर की देखने को मिल जाता है। एंड लेफ्ट हैंड साइड पे बिल्कुल प्लेन सरफेस रखा गया है और यहाँ पे साइड साइड से गोल्डन का जो डिज़ाइन है इस फ़ोन को थोड़ा ज़्यादा कूल बनाता है। तो ओवरऑल मेरे ख्याल से डिज़ाइन तो काफ़ी अच्छा है। जो मेन कैमरा है ना वो 50 मेगापिक्सल का रखा गया है। 8 मेगापिक्सल में वाइड एंगल कैमरा मिलता है एंड यहाँ पे 32 मेगापिक्सल में टेलीस्कोप कैमरा देखने को मिलेगा। उसका काम थोड़ा सा जूमिंग जो है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे करके देगा। अगर यहाँ पे आप लोगों फ़ोन को ऑन करें तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि फ़ोन जो है यहाँ पे अट्ठाईस तीस हज़ार का है, मतलब कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को आपको यहाँ पे मिल जाएगा। मैंने इसे सेटअप नहीं करा है। साथ में 120 ट्वेंटी हर्ट रिफ्रेश रेट मिलता है। तो फ़ोन आप देख सकते हो कितना अच्छा यहाँ पे अभी काम कर रहा है। एंड गाइज इस बार जो है ना यहाँ पे एमोलेड पैनल निकाल करके आपको ओएलईडी पैनल यूज करा गया है। तो I think कि डिस्प्ले में भी आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस मिलता है। एंड यहाँ पे जो डिस्प्ले साइज है वो आपको 6.7 इंच का देखने को मिल जाता है। इस फ़ोन का जो डिस्प्ले का ब्राइटनेस निट्स है वो थोड़ा कम मिलता है, वो मिलता है अप टू 500। तो ये जो ब्राइटनेस निट्स है ना आई थिंक यहाँ पे 800, 880 देखने को आ, मिलता तो आई थिंक ये फ़ोन और भी बढ़िया ब्राइटर होता। तो आई थिंक कि आउटडोर में थोड़ा जो यहाँ पे ब्राइटनेस है आई थिंक कम देखने को मिलता है। तो ओवरऑल लगभग स्मार्टफोन में जो डिस्प्ले है इसी साइज़ में आपको देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। चलिए अभी ना थोड़ा बात करते हैं इसके कैमरे के बारे में। जैसे कि मैंने बोला कि इसके अंदर 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है एंड 16 मेगापिक्सल में सेल्फी कैमरा मिलता है। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक दो सेल्फी लूँगा, एक नॉर्मल मोड पे लेता हूँ एंड गाइज यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड पे मैं एक पिक्चर लेता हूँ। और गाइज अभी मैं यहाँ पे एक रेयर कैमरा से मैं पिक्चर लेता हूँ। और गाइज यहाँ पे एक स्पेशल फीचर्स मिलता है टेलीस्कोप का, मैक्सिमम यहाँ पे फोर एक्स जूम का ऑप्शन मिलता है। तो मैंने सेम पिक्चर को यहाँ पे क्लिक करा है। अभी मेरे पास फाइनली टोटल चार पिक्चर है, आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा शुरू से। तो सबसे पहले यहाँ पे सेल्फी की बात करें तो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी है। सेल्फी नो डाउट आपको अच्छा ही देखने को मिलता है, आई थिंक कि आप देख भी सकते हो। यहाँ पे शर्ट का जो मेरा कलर है अच्छा दिख रहा है, बैकग्राउंड भी आप देख सकते हो वो भी काफ़ी बढ़िया है। दूसरा जो पिक्चर है ये वाला पोर्ट्रेट में लिया है। पोर्ट्रेट में आप यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो पीछे में जो एसी है, यहाँ पे एकॉस्टिक फॉर्म है, ये सारा ब्लर है, मेरा मोनीटर है वे भी ब्लर है। तो ओवरऑल सेल्फी बहुत ही बढ़िया है, नो डाउट। एंड आगे बढ़ते हैं तो ये मेन कैमरा से मैंने पिक्चर करा है। तो जब आप मेन कैमरा से पिक्चर मैंने किया तो कुछ इस तरीके से देखने को मिला। और इसको आप जूम करोगे तो आपको ये क्लियर दिखेगा। यहाँ पे मेरा कैमरा लेंस है, लेकिन इसे फोर एक्स पे जब मैंने करा ना तो ये जूम करके कुछ ऐसा देता है। तो ये मैं नहीं कहूँगा कि ये बहुत ही ज़्यादा जूम कर रहा है। एंड अदर फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स है, जैसे कि यहाँ पे डुअल व्यू वीडियो देखने को मिलता है। अब देख सकते हो कि यहाँ पे ये नीचे का है मेरा हाथ एंड गाइस ये ऊपर का है मेरा फ़ोन और यहाँ पे एक लाइट। तो वन टाइम में आप जो हो दोनों ही कैमरा यूज कर सकते हो। तो ब्लॉगिंग पर्पस में ये कैमरा जो है ज़्यादा यूज होता है। ओवरऑल Realme का फ़ोन कैमरा वाइज नो डाउट कि कोई भी कंप्लेंट्स होता है या फिर किसी भी टाइप के इसके अंदर नॉइस देखने को मिलता है, मेरे ख्याल से कैमरा वाइज बहुत ही अच्छा है। एंड यहाँ पे आप थोड़े से बात करते हैं इस फ़ोन के हार्डवेयर के बारे में। सबसे पहले यहाँ पे मैं सेटिंग में जा करके अबाउट को चेकआउट करके यहाँ पे दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्टोरेज दो सौ छप्पन वाला मैंने पिक करा है। डिवाइस नेम में Realme 12 Pro 5G मिलता है। मेरे को अगर कुछ कम लगा इस वाले Realme 12 Pro में तो वो मेरे को ये लगा कि इसके अंदर जो ब्राइटनेस नीड्स है वो 500 है, जबकि I think कि थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए था। बाकी ओवरऑल सारा फीचर्स आपको काफ़ी परफेक्ट देखने को मिलता है। तो आज का मेन काम था इस फ़ोन का फर्स्ट इंप्रेशन देना, छोटा सा unboxing देना और बाकी का थोड़ा बहुत डिटेल बताना। तो गाइस वीडियो पसंद आया हो दोस्तों के साथ शेयर करना और वीडियो को लाइक कर देना। तो आज के लिए इतना ही, मैं फिर मिलूंगा नए वीडियो में नए unboxing गैजेट के साथ।